नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्टर नीलम शर्मा. इस वीडियो में हम दिसकस करेंगे कि दापेंटा टैबलेट का उप्योग किन कंडिशन्स में किया जाता है. दापेंटा टैबलेट को कैसे लेना चाहिए और दापेंटा टैबलेट की वज़े से क्या side effects हो सकते हैं और यह भी discuss करेंगे कि दापेंटा टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए दापेंटा एक brand name है दापेंटा टैबलेट के अंदर salt composition डैपाग लिफलोजन होता है दापेंटा टैबलेट 5 mg वद 10 mg की strength में available है दापेंटा टैबलेट का उप्योग heart failure के इलाज में और type 2 diabetes में blood sugar के level को नियंतरन में करने के लिए किया जाता है दापेंटा टैबलेट शरीर में blood sugar के level को कम करती है शरीर में sugar के level को नियंतरन में रखना बहुत ही जरूरी होता है क्योंकि लंबे समय तक sugar level ज्यादा रहने की वज़ह से kidney damage हो सकती है आखों की देखने की दृष्टी कम हो सकती है और शरीर की नसे damage हो सकती है इसलिए शरीर में sugar के level को नियंतरन में रखना बहुत ही जरूरी होता है खाना खाने के दो घंटे बाद एक नॉर्मल व्यक्ती का blood sugar level 140 से कम होता है खाना खाने के दो घंटे बाद यदि किसी व्यक्ती का blood sugar level 140 से लेकर 200 के बीच में है तो वह व्यक्ती परी diabetic stage पर है शुगर लेविल को नियंतरन में करने के लिए regular exercise और lifestyle वा खान पार में बदलाव करके blood sugar level को नियंतरन में किया जा सकता है यदि किसी व्यक्ती का blood sugar level 200 से ज्यादा है तो हम कह सकते हैं कि उस व्यक्ती को diabetes की समस्या है इसके अलावा kidney की बीमारी से पीडित व्यक्तियों को भी डॉक्तर डापेंटा टैबलेट को लेने की सलाह दे सकता है डापेंटा टैबलेट की बीमारी को ज्यादा गंभीर होने से रोकती है दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो कृप्या वीडियो को लाइक करना वचैनल को सब्सक्राइब करना न भूले साइड इफेक्स की बात करें तो वैसे तो ज्यादा तर व्यक्तियों में डापेंटा टैबलेट की वज़ह से कोई साइड इफेक्स नहीं होते हैं लेकिन कुछ पसंद व्यक्तियों में डापेंटा टैबलेट की वज़ह से कुछ साइड इफेक्स हो सकते हैं जैसे जुकाम होना, कमर में दर्ध होना, पेशाब अधिक आना, उल्टी आने का मन होना, पेशाब में इंफेक्शन होना, पेशाब करते समय दर्ध होना, गली या फेफडों में इंफेक्शन होना, कब्स होना और शरीर के जोडों वं मासपेशियों में दर्ध होना आधी दापेंटा टैबलेट की वजह से हो सकते हैं। इसके अलावा दापेंटा टैबलेट की वजह से महिलाओं वो पुरुषों के प्राइविट पार्थ में इन्फेक्शन होने का भी जोखिम अधिक हो जाता है। दापेंटा टैबलेट को शुगर कम करने की अन्य दवाओं के साथ लेने से शरीर का ब्लड शुगर लेवल बहुत ज्यादा कम भी हो सकता है। अब हम डिसकस करेंगे की दापेंटा टैबलेट को कैसे लेना रेक्मेंडेड होता है। डापेंटा टेबलेट को खाना खाने से पहले भी लिया जा सकता है। और खाना खाने के बाद भी लिया जा सकता है। डापेंटा टेबलेट को हर रोज एक निरधारित समय पर लेना चाहिए। आम तोर पर 18 साल से अधिक उम्र के ज्यादा तर व्यक्तियों को डॉक्तर ब्लड शुगर को नियंत्रन में करने के लिए शुरुआत में डापेंटा 5 mg टैबलेट को दिन में एक बार और सुबह के समय लेने की सलाह देते हैं। की डोज उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है। इसलिए आपको डापेंटा टैबलेट को आपके डॉक्तर द्वारा बताई गई डोज में ही लेना चाहिए। अब हम डिसकस करेंगे की डापेंटा टै टैबलेट का सेवन करना रेक्मेंडेड नहीं होता है। शुगर को अच्छी तरह से नियंत्रण में करने के लिए आपको डापेंटा टैबलेट के साथ साथ रेगुलर एक्सरसाइज करनी चाहिए। चिंता व तनाव से बचना चाहिए। परियाप मात्रा में नींद लेनी चाहिए। और यदि आपके शरीर का वजन ज्यादा है तो वजन को कम करना चाहिए। टाइप 1 डाइबिटीज होने पर, कोई सरजरी होने पर, डाइबिटिक कोमा होने पर और डाइबिटिक कीटोसिस होने पर डापेंटा टैबलेट को लेना रेक्मेंडेड नहीं होता ब्लड़ शुगर बहुत ज़्यादा कम होने से बचने के लिए आपको डापेंटा टैबलेट को लेने के बाद खाने को स्किप नहीं करना चाहिए और आपको डापेंटा टैबलेट को लेने के बाद आपको अपने regular schedule पर खाने का सेवन करना चाहिए प्रेग्मेंट महिलाओं में ब्लड शुगर के लेविल को नियंत्रन में करने के लिए इंसुलिन को ही सबसे सुरक्षित माना गया है प्रेग्मेंट महिलाओं और स्तन्पान करा रही महिलाओं के लिए डापेंटा टैबलेट का सेवन करना सुरक्षित वर रेक्मेंडेड नहीं है। वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना। चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। और अगर आपका डापेंटा टैबलेट से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं। कर देना।